ओम शिरी परमात्मने नमह यत्थार्थ गीता शिरी मद्भगबद गीता अरंब अठार्मा अध्याए एह गीता दा अंतिम अध्याए है जिस्ते पहला वाले अध्य हिसे विच योगेशुर श्री क्रिशन राही अनेक प्रशना दा समाधान पेश कीता गया है अते बाद वाले अध्य हिसे विच गीता दा उपसंहार है कि गीता दा लाब की है स्तार में अध्याय विच अहार, तप, यग, दान अते श्रद्धा दा वक वक सवरूप दस्या गया उसे सिल्सले विच त्याग दे परकार दसने अजे बाकी हन अर्जुन ने आप एक प्रशन रख्या की त्याग अते सन्यास नूवी इसे तरह वक वक पूरी तरह स्पस्ट करो अर्जुन उवाच सन्यासस्य महाबाहो तत्व मिच्छामी वेधितुं त्यागस्य चरिशी केश प्रिथक केशी निशूदन अर्जुन ने केहा हे महाबाहो हे हिर्देदे मालिक हे केशनी सूदन मैं सन्यास अते त्याग दे यथार्थ सबरूप नूँ वक वक जानना चाउंदा हां पूरण त्याग सन्यास है जित्थे संकल अते संसकार वी खत्म हो जान दे हां इस तो पहला साधना पूरी करन लेई जो सब कुछ छड़दे हुए अग्गे बदना पैंदा है वो ही त्याग है एथे जो अर्जुन दे दो प्रश्न हन की सन्यास दे ततनू जानना चाउंदा हां अते दूजा एह की त्याग ततनू जानना चाउंदा हां इस्ते श्री कृष्न के हाथ श्री भगवान उवाच काम्यानाम कर्मनाम न्यासम सन्यासम कवयो विदुहु सर्वकर्म फलत्यागमु प्राहुस्त्यागम विचक्षणा अर्जुन कितने ही पंडित जन काम्या कर्मा दे त्यागनू सन्यास केंदे हन अते कितने ही विचार कुष्ल पुर्ष सारे कर्म फला दे त्यागनू त्या केंदे हन् त्याज्यम् दोशवदित्ये कें कर्म प्राहुर्मनी शिनाह यद्यदानत्य पह कर्म नत्याज्यमिति चापरे केई विद्वान ऐसा केंदे हन की सारे कर्म दोश्मई हन इसलिए त्याग देंदे योग हन अते केई होर विद्वान एह केंदे हन की यग दान ते तप त्यागन योग नहीं हन इस तरह अनेक मत पेश करदे हुए योगेश्वर अपना वी निश्चित मत देन दे हन निश्चयम श्रिणुमे तत्र चागे भरत सत्तम चागो ही पुरुष व्याग्र हे अर्जुन उस त्याग दे बारे तु मेरे निर्णे नू सुन हे पुरुष श्रेष्ट उह त्याग तिन परकार्दा किहा गया है यज्यदान तपह कर्म नत्याजम कार्यमे वतत् यज्योदानम तपस्चैव पावनानि मनीशिणां यज्यदान तप एह तिन तरांदे करम त्याग दे योग नहीं हन् एह तां करने ही चाहिदे हन् क्योंकि यज्यदान तप तिन्नों ही मनुखनू पवित्र करनवाले हन् श्री कृष्ण ने चार परचलित मतां दा जिकर कीता पहला काम्य कर्मा अर्थात कामनामा पर एक कर्मा दा त्याग दूजा सारे कर्म फलां दा त्याग तीजा दोश मेई होन दे करन सारे कर्मा दा त्याग अते चौथा मत यग दान ते तप त्यागन योग नहीं हन। उना विच्चों एक मत दे बारे आपनी सहमती दस्ते होई श्री कृष्णे के हा। अर्जुन मेरा वी यकीनन एहो मत है कि यग दान ते तप रुपी क्रियावा त्यागन योग नहीं हन। इस तो जाहिर है कि कृष्ण काल विच भी केई मत सं आज़ भी हन महापुर्ष जद दुनिया विच आउंदा है, ता केई मत मतांतरं विच्चों कल्यान कारी मत नूचुन के सामणे राख देंदा है। हर महापुर्ष ने एहो किता है, श्री क्रिशन ने वी एहो किता है, उन्हाने कोई नवा मारक नहीं दस्या, सगों पर चलित केई मताविच्चों सच्चे मात नूं सहमती दे के उसे नूं सपस्थ कर देता संगम त्यक्त्वा फलानिच कर्तव व्यानीति में पार्थ निश्चितम मत मुत्तमम योगेश्वर श्री क्रिश्न जोर देके केंदे हन, पार्थ यग दानते तप रूपी करम आ सकती अर्थात लगाओ अते फालनू त्याके जुरूर करने चाहिदे हन, एहे मेरा निश्चित की ताहया उत्तममत है हुन अर्जुन दे प्रशंदे अनुसार उत्याक दा विश्लेशन कर दे हन नियतस्यतु सन्यासाह कर्मनो नोप पज्यते मोहा तस्य परित्यागा तामसः परिकीर्टिताह हे अर्जुन नियत करम अर्थात श्री कृष्ण दे शब्दा विच नियत करम इको है यग दी प्रक्रिया इस नियत शब्दनों आठ दासवार योग इश्वर ने केहा है इस उते बार बार जोर देता है कि किद्रे पटक के कोई दुज्जा काम ना करन लगो इस शास्तर विदी वारे नियत करम दा त्याग करना उचित नहीं मोहो नार करम दा त्याग करना तामस त्याग किहा गया है संसारक विशे वस्तुआं दे लगाव विच फसके कार्यम करम अर्थात नियत करम करना इक दुज्जे दे पूरक हन ऐसा मन के कीता त्याग तामसी त्याग है ऐसा पुरुष अधह गच्छती कीट पतंग दियां अधम योनियां विच जानदा है क्योंकि उसने पजन दियां परवर्तियां छड़ दितियां उन राजस त्याग दे बारे विच केंदे हन दुख मित्ये वयत कर्म कायकलेश भयात्यजे सकृत्वा राजसं त्यागम कर्मनु दुख मैं समझके शरीरनु तकलीफ होन दे डार ना उस्ता त्याग करन वड़ा व्यक्ती राजस त्याग करन दे बावजूद त्याग दे फालनु प्रापत नहीं हुंदा जिस त्याग नाल पजन पारना लगे अते कायकलेश भयात्य इस डार नाल कर्मनु छड़या जावे कि शरीरनु कस्थ होएगा उस मनुख दा ओह त्याग राजसी है उसनु त्याग दा फल परमशान्ती प्रापत नहीं हुंदा कार्यमित्येवयत कर्मनु नियतं क्रियतेर जुनां। संगम् त्यक्त्वा फलं चैवर सत्यागस्सात्विको मताहं। हे अरजुन करना करतव है ऐसा मन के जो नियतं शास्त्र विदी नाल निर्धारित करम संग दोश अते फलनु त्याग के कीता जान्दा है ओही सात्विक त्याग है। इसलिए नियत करम करो अते इसते सिवाए जो कुछ है उसदा त्याग करो। एह नियत करम भी की करदे ही रेना है जा कदे इसदा भी त्याग होवेगा। इसते ओह केंदे हन की फुन अंतिम त्यागदा रूप वेखिये। नद्वेश्ट कुषलं करम कुषले नानुषज्यते। त्यागी सत्व समा विष्टो मेधावी छिन्न संशयाह। हे अर्जुन जो पुरुष अकुषलं करम अक कल्यान कारी करम नाल। शास्त्र विदी नाल नियत करम ही कल्यान कारी है। इस्दे विरुद जो कुछ भी है इस लोकदा बंधन है। इसलिए अकल्यान कारी है। अते करम नाल ऐसे करम नाल द्वेश नहीं रखदा। कल्यान कारी करमा विच आसकत नहीं हुन्दा। जो करना सी ओह भी बाकी नहीं ऐसा मन्नणवाडा सत्य नाड इक होया ओह पुर्ष शंशा रहित ग्यानवान अते त्यागी है उसने सब कुछ त्याग गया है पर प्राप्ति दे नाड एह पूरण त्याग ही सन्यास है हो सक्दा है कोई होर आसान तरीका होवे इस्ते योगेश्वर केंदेहन नहीं बेखिये नहीं देह भृता शक्यम त्यक्तुम करमान्य शेशता यस्तु करम फलत्यागी सत्यागी त्यभिधियते देहतारी पुर्शांदे राही अर्थात सिर्फ शरीर ही नहीं जो त्वाननू दिस्दा है श्री कृष्ण दे अनुसार प्रकृती तो पैदा सत्त रज तम तिन्नों ही गुण इस जीवात्मानू श्री नाड बंदे हन जद तक गुण जिंदा हन तद तक उह जीवतारी है किसे ना किसे रूप विच शरीर बदलदा रहेगा देह दे कारण जद तक जिंदा है तद तक सारे करमानू पूरी तरह त्यागना मुम्किन नहीं है इसलिए जो पुरुश करम दे फालदा त्यागी है वो ही त्यागी है इसलिए ज़त तक शरीर दे कारण जियुन दे हो तद तक नियत करम करो अते उस दे फाल दा त्याग करो बदले विच किसे फाल दी कामना ना करो वैसे सकामी पुर्षा दे करम दा भी फाल मिलदा है अनिष्टमिष्टमिष्टमिष्रण्च त्रिविधं करमण हलं भवत्यत्यागिनाम प्रेत्य सकामी पुर्षा दे करमा दा अच्छा बुरा अते मिलिया जुलिया ऐसा तिन परकार दा फल मरने दे बाद भी हुन्दा है जनम जनमांत्रा तक मिलदा है पर सन्यासी नाम सब कुछ त्याग करनवाले पूरे त्यागी पुर्षा दे करमा दा फल किसे भी काल विच नहीं हुन्दा एहो शुद्ध सन्यास है सन्यास सब तो उच्ची अवस्था है पले बुरे करमा दा फल अते पूर्ण सन्यास काल विच उनादे अंत दा प्रशन पूरा होया हुन वेखिये कि पूर्ष राही शुब जा शुब करम कीते जान वेच कारण की है पंचैतानी महाबाहो कारणानी निबोध में सांखे कृतान ते प्रोक्तानी सिद्ध ये सर्व कर्मना हे महाबाहो सारे करमादी सिद्धी लई पंचैतान सांख्य सिद्धान्त विच कहे गए हन उनानू तू मेरे को लो पली पान्त जान अधिष्ठानं तथा करतां करणंच प्रुथक विधं विविधाश्च प्रुथक चेश्टा दैवं चैवात्र पंचमं इस मामले विच करता अर्थात एह मन वक्ष वक्ष करण अर्थात जिनाराही कीता जान्दा है जे शुब पार लगदा है ता विवेक, वेराग, सम, दम, त्याग, निरंतर चिंतंदियां प्रविर्तियां करण हून गियां ते जे अशुब पार लगदा है ता काम, क्रोद, राग, द्वेश, लालच आदी करण हून गे एहे अशुब दे प्रेरक हून गे पांत पांत दियां अजीव अजीव हरकतां अर्थात अनंत इच्छावा, अधार, अर्थात सादन जिस इच्छा लेई सादन मिल गया है, ओह इच्छाव पूरी होन लग दी है अते पंजमा कारण है दैव जासंसकार जो इस दी पुष्ट्री कर दे हन शरीरवां मनो भिर्यत, कर्म प्रारभते नराह, नायम वा विपरीतम वा पंचईते तस्यहेत वाह मनुख मन, वानी जा शरीर नाग, शास्तर अनुसार, जा विरुद, जो वी कर्म शुरू करदा है उना दे इहो पांज कारण हन, पर ऐसा होन दे बावजूद भी तत्रईवं सतिकर्तारं आत्मानं केवलं तुयाह पश्यत्यकृत बुद्धित्वान, नस पश्यति दुर्मति है जो पुरुष अशुद्ध बुद्धि दे कारण केवलता सवरूप आत्मानू करम दा करता वेखदा है ओह दुर बुद्धि मनुक यथार्थ नहीं वेखदा अर्थार्थ करण वाला पगवान नहीं इस प्रश्ण उते योगेश्वर ने दुजी वार जोर देता है अध्याए पंज विच उनने दस्यासी की ओह प्रबूर ना करदा है ना करांदा है अते ना ही क्रियावां दे ताल मेल जोडदा है तन लोकी एह केंदे क्यों हन क्योंकि मोहो नाल लोकांदी बुद्धी टकी हुई है इसलिए ओह कुछ भी कह सकते हन एथे भी योगेश्वर ओही गल केंदे हन की करम होन दे पंज कारण हन उस दे बाबजूद भी जो केवलता सबरूप परमात्मानू करता वेखदा है ओह मुड बुद्धी अर्थात दुर बुद्धी मनुक यतार्थ नहीं वेखदा अर्थात पघबान नहीं केंदे जद की अर्जुन लेई ओह सम्णे खड़े हो जानदे हन ते केंदे हन नमित मात्रम भव करता तर्ताता मैं हाँ तू नमित अर्थात माद्यम जान जरीया बन के बस खड़ा हो जा आखर उहो माहापुर्ष कैना की चौन्देहन दरसल पगवान अते प्रकृती दे दर्म्यान एक आकर्शन रेखा है ज़तक सादक प्रकृती दी सीमा विच है तद तक पगवान नहीं कर दे बहुत नजदीक रहके भी द्रिस्टा बन के ही रेंदेहन अनन्य पाबनार इस्टनू पकड़न दे बाद उहो हिर्दे देश विच मारक दर्शक बन जान देहन अते सादक प्रकृती आकर्शन सीमा तो निकल के पगवान दे खेतर विच पहुँच जान दा है ऐसे अनुरागी दे लेई ओहो आप सदा समने खड़े रेंदेहन सिर्फ ऐसे अनुरागी लेई ही पगवान करदेहन इसलेई चिंतन करो प्रश्न पूरा होया अग्ये वेखिये यस्यनाहं कृतो भावों बुद्धिर यस्यन लिप्यते हत्वा पिस इमालो का नहंति ननिबध्यते जिस पुरुषदे अन्ते करण विच मैं करता हाँ ऐसा पाव नहीं है अते जिस्दी बुद्धि लिप्त नहीं हुंदी अर्थात निरलेप रंदी है ओह पुरुष इना सार्या लोका नू मार के वी असल विच ना ता मर्दा है अते ना उना विच रुजदा है लोक दा संघार अर्थात संस्कारा दा मिटना ही लोक संघार है हुण उस नियत करम दी प्रेणा किमे हुंदी है इसनू वेखिये ज्यानम गेयम परिज्याता त्रिविधा कर्म चोदना करणं कर्म कर्तेति त्रिविधा कर्म संघार अर्जुन परिज्याता अर्थात पूरण ग्याता महापुर्शां पास हों ज्यानम उसनू जानन दी विदी नाड अते गय जानन योग वस्तू श्री कृष्ण ने पहला कहा है कि मैं ही जानन योग पदार थां नाड करम करन दी प्रेणा मिल दी है अते कर्ता अर्थात मन दी लगन करन अर्थात विवेक वेराग शम दम आदी अते करम दी जानकारी नाड करम दा संग्रह हुंदा है करम इकठा होन लगता है पिछे किहा गया है कि प्राप्ती दे बाद उस पुरुष्टा करम की ते जाननाल कोई मतलब नहीं रेंदा अते नाही छड़ननाल हानी हुंदी है फिर भी लोग संग्रह दे लई ओह करम विच वर्तदा है करता करम ते करण द्वारा इनादा संग्रह हुंदा है ज्यान करम ते करता दे वी तिन तिन पेधहन ज्यानम करम च करता च त्रिधाईव गुण बेध ताह प्रोच ते गुण संख्याने यथा वच्छिन तान्यपी ज्यान करम ते करता वी गुणा दे पेध अनुसार सांख्य शाष्टर विच तिन तिन परकार दे दस्ये गई हन उना नून भी तू उसे तरा सुन पहला ज्यान दा पेध सर्वभूतेशुये नैकम् भावमव्ययमीक्षते अविभक्तम विभक्तेशुये तद ज्यानम विधिसात्पिकम् अर्जुन, जिस ग्यान नाल मनुख वक वक सारे प्राणियां विच इक अविनाशी पर्मात्मा पावनू अखंड एक रसवेकदा है उस ग्यान नू तू सात्विक जान ग्यान पर तक अनुपूती है जिस्ते नाल ही गुणादा अंत हो जाना है इहे ग्यान्दी परिपक अवस्था है हुन राजस ग्यान देखिए तत ज्यानं विध्धि राजसंग। जो ग्यान सारे प्राणियां विच वक वक तरादे अनेक पावानू वक वक कारके जानदा है कि एहे अच्छा है एहे बुरा है उस ग्यानू तू राजस जान। जे ऐसी स्थिती है तत वाड़ा ग्यान राजसी पद्दरदा है। उन विखिये तामस ग्यान। यत्तु कृच्णवदे कस्मिन। कार्ये सक्तम है तुकम। अतत्वार्थ वदल पंच। तत्तामसमुदारितम। जो ग्यान सिर्फ शरीर दे अंदर ही पूरी तरह लगाओ नाल लग्या होया। युक्ती रहित अर्थात जिस दे पिछे कोई कर्म नहीं है। तत्त दे अर्थ सबरूप परमातमा दी जानकारी तो अलग करन वळा। अते तुछ है ओहो ग्यान तामस ग्यान है। हुण करम दे तिन पेल। नियतं संगरहितं अरागद्वेशतक्रितं अफलप्रेव्सुना कर्म यतत्त सात्विक मुच्चते। जो करम नियतं शास्त्र विदी नाल निर्धारित है। संग दोश अते फाल्दी इच्छा ना रखन वाले पुरुष्राहीं बिना रागद्वेश दे कीता जान्दा है। ओहो करम सात्विक किहा जान्दा है। नियत करम अर्थात अराधना चिंतन है। जो परम तत्विक परवेश द्योंदा है। यत्तु कामेप सुना करम साहंकारेण वापुनाह। क्रियते बहुलायासं तद्राज समुदारितं। जो करम बड़ी मेहनत बाड़ा है, फाल्दी इच्छा वाले अते अहंकारी पुरुष राही किता जान्दा है। जो हो करम राजिस किहा जान्दा है। एह पुरुष भी ओही नियत करम ही करदा है। पर फरक सिर्फ इतना है कि एह फाल्दी इच्छा अते अहंकार रखदा है। इसलिए उस राही होन बाड़ा करम राजिस है। होन तामस। अनुबंधं क्षयं हिंसां। अनवेक्षच पुरुषं। मोहादार अभ्यते करम यतत्तामस मुच्चते। जो करम अन्त विच नस्ठ होन वाड़ा है। इंसा आपनी समर्था दा विचार ना करके सिर्फ मोहो नाल कीता जानदा है। उह तामस है। साफ है कि एह करम शास्तर दा नियत करम नहीं है। सगों उस्ता एक परम है। हुन करता दे लक्षनवेक। मुक्त संगो नहम वादि दृत्युत्साह समन विताह। सिध्य सिध्योर निर्विकारह। करता सात्विक उच्चते। जो करता संग दोश्तों रहित होके अंकार वाड़े वच्चन ना बोलदा होया। तीरिश्ते उत्शाहनार परके कारिश्दे सिध्योर होन जा ना होन विच्च खुशी गमी आदी विकारहं तो दूर रहके करम विच्च निरंतर परवृत है। ओहो करता सात्विक कहा जान्दा है। एहो उत्तम सादक दे लक्षण हान। करम ओही है नियत करम। रागी करम फलप प्रेप सुह। लुब्धो हिं सात्म कोशुचिह। हर्श शोकान वितख करता। राज सब परिकीरती ताहा। त्रिश्ना वाड़ा करमा दे फाल्दी इच्छा वाड़ा लालची आत्मानु कस्ट देन वाड़ा अप वित्र अते हरक शोग नाल पर्याग करता राजस आख्या गया है। अयुक्तः प्राकृतः स्थब्धाहा। शठो नैश्कृति को लसाहा। विशादी दीर्ग सूत्रीच करता तामस उच्चते। जो चंचल चित वाड़ा असभ्य कमंडी तूर्त दूज्यादे कमा विच आड़ पाउण वाड़ा शोग करन वाले सो आवदा आलसी अते दिर्ग सूत्री है की फेर कर लमांगे अर्थात टालम टोल वाड़ा उहो करता तामस केहा गया है। दिर्ग सूत्री बंदा कर्म नू कल उते टालनवाड़ा है। हलांकी करम दी इच्च्चा उसनू भी रेंदी है। इस तरह करता दे लक्षन पूरे होई। हुन श्री कृष्ण ने नमा प्रशन रख्या की बुद्धी तार्णा अते सुक दे लक्षन की हान। बुद्धेर भेदं दृतेश्चैवं गुणतस्त्रिविधं श्रिनूं। प्रोच्चमा नमशेशेण प्रिथक्त्वेन धनन्जय। धनन्जय बुद्धी अते तार्णा शक्ती दाबी गुणा दे अनुसार तिन परकार दा पेद पूरणता नाल वक वक करके मेरे तों सुन। प्रवृत्तिंच निवृत्तिंच कार्या कार्ये भया भये बंधं मोक्षंचया वेति बुद्धिस्सा पार्थ सात्वी की पार्थ प्रवृत्ति अते निर्वृति नू कर्तव अते अकर्तव नू पै अते अपै नू बंधन अते मोक्ष नू जो यथार्थ रूप नाल जान दी है उह बुद्धी सात्पिक है अर्थात परमात्मा मारग अते आवागमन मारग दोम्यादी पली पांत जानकारी सात्विक बुद्धी है जिवे पार्थ जिस बुद्धी नाल मनुक तरम ते अतरम नू कर्तव ते अकर्तव नू भी यथार्थ रूप विच नहीं जानदा अधूरा जानदा है उह बुद्धी राजसी है हुन तामसी बुद्धीदा सवरूप वेखिये बुद्धिस्सा पार्थ तामसी पार्थ तमों गुर्णाल तक की होई जो बुद्धी अतरम नू तरम मन्दी है अते सारे हिता नू उल्टा ही वेख दी है ओह बुद्धी तामसी है एथे श्लोक तीतों वत्ती तक बुद्धी दे तिन पेद दस्षे गए पहली बुद्धी ता एह जानकारी रखनवारी हुंदी है कि केड़ा कम करना है केड़ा नहीं करना केड़ा करतव है ते केड़ा अकरतव है ऐसी बुद्धी साथपिक है जो कर्तव अकर्तव नू अधूरे टांग नाल जान दी है या थार्त रूप नाल नहीं जान दी ओह राजसी बुद्धी है अते अतरमनू तरम, नश्वरनू शाश्वत, हितनू अहित, इस तरह विपरीत जानकारी वड़ी है, ओह बुद्धी तामसी है, इस तरह बुद्धी दे पेद पूरे होए उन बेखिये दुज्या प्रशन, घृती तारणा दे तिन पेद धृत्याय आधारयते, मनः प्राणेंद्रियक्रियाह, योगे नाव्यभिचारिन्याह, दृतिस्सा पार्थ सात्वी की योगेन योगिक प्रक्रिया द्वारा, अव्यभिचारनी अर्थात योग चिंतन दे इलावा, पोर कोई त्यान ओना व्यभिचार है, चितदा बहक जाना व्यभिचार है, इसलिए ऐसी अव्यभिचारनी तारना नाल, मनुख मन, प्राण अते इंद्रियां दी क्रियानू जदों तारन करदा है, ओह तारना सात्विक तारना है, अर्थात मन प्राण ते इंद्रियानू इस्त दे बल मोडना ही सात्विक तारना है, अते, ययातु धर्मका मार्थां दृत्याधारय तेर्जुन प्रसंगे नफला कांग्षि ध्रितिस्सा पार्थ राजसी फे पार्थ फाल्दी इच्छावाडा मनुक अती लगावट नाल मोहो नाल जिस तारना राही शीर्ष तर्म अर्थ ते काम नू तारन करदा है अर्थात मोक्षनु नहीं ओहो तारना राजसी है इस तारना दावी मकसद ओही है पर काम ना शामिल है बदले विच कुछ चौन दी आस है उन तामसी तारना दे लक्षन यया स्वप्नम भयं शोकं विशादं मदमेवच नविमुन्चति दुरमेधा दृतिस्सा पार्थ तामसी हे पार्थ दुस्ट बुद्धी वाड़ा मनुक जिस तारना नाल नीन्द पै चिंता दुख अते अभिमान नू भी नहीं छड़दा इना सार्यानू तारन करदा है ओह तारना तामसी है हून एह प्रश्न पूरा होया अगला प्रश्न है सुख सुखम त्विदानीं त्रिविधम श्रिणुमे भरतर शभः अभ्यासा द्रमते यत्र दुखान तंच निगच्छती अर्जुन हुन सुख देवी तिन परकारांदा वरणन तु मेरे पासों सुन। उना विच्चों जिस सुख विच सादक अभ्यास नाल रेंदा है अर्थात चितनु समेट के इस्ट विच लग्या रेंदा है जो दुखान दा अंत करनवाडा है अते यत्त दग्रे विशमिव परिणामे मृतो पमं तत्सुखं सात्विकं प्रोप्तं आत्म बुध्धि प्रसाद जम। उप्रोप्त सुख दे आरामव विच हलांकी सब कुछ विश्दे समान लग्दा है परलाद नू सूली ते चड़ाया गया मीरा नू विश्च मिल्या कबीर केंदेहन सुखिया सब संसार है खाए और सोवे दुखिया दास कबीर है जागे और रोवे इसलिए शुरू शुरू विच सब कुछ विश्वरगा जापता है पर नतीजे वज्जों अमरित समान है अमरित ततनू द्योन बड़ा है इसलिए आत्मा विश्यक बुद्धी राही पैदा होया सुख सात्विक कहा गया है अते जो सुख विश्या ते इंद्रियां दे संजोग जा मेल नाल हुन्दा है ओहो हला की पोग कर दे होए अमरित समान लगदा है पर नतीजे वज्जों विश्च समान है क्योंकि जनम मरंदा कारण है ओहो सुख राजिस कहा गया है अते यदग्रेचानु बंधेच सुखम मोहनमात्मनाह निद्रालस्य प्रमादूत्थम तत्ताम समुदारितं जो सुख पोग दे समें अते नतीजे विच भी आत्मानु मोह विच पौण वाला है नेंद विच या निशा सरभूता नाम संसार रूपी रात विच अचेत रखन वाला है आलस अते फिजूल हरकतां तो पैदा ओह सुख तामस किहा गया है हुण योगेश्वर श्री कृष्ण गुना दी पहुँच दस्ते हान जो सार्यां दे पिछे लगे हान नतदस्ति बृथिव्यां वाल दिविदे वेशुवा पुनाह सत्वं प्रकृति जैर मुक्तं यदे भिश्या त्रिभिल गुणें अर्जुन पृत्वी विच्छ स्वरग विच्छ जान देवत्यां विच्छ ऐसा कोई भी प्राणी नहीं जो प्रकृति तो पैदा होये तिन्ना गुणा तो रहित होवे अर्थात ब्रह्मा तो लेके कीट पतंग तक सारा जग छिन पंगुर मरन जियून बाड़ा है तिन्ना गुणा दे तहत है अर्थात देवता वी तन्ना गुणा दे विकार वाले हन नश्वर हन इत्थे बाहरी देवत्यां दी गल योगेश्वर ने चौत्थी बार तोहराई है अध्याए साथ नौ स्तारा ते फिर इत्थे अठार में अध्याए विच इना सार्यां दा इकको मतलव है की देवता तन्ना गुणा दे तहत हन जो इना नू सिमर्दा है उह नश्वर नू सिमर्दा है पागवत दे तीजे सकांद विच महारिशी शुक अते नौ योगेश्वरांदा समू आख्यान अर्थात कथा है जिस विच उपदेश देंदे होए उह केंदे हन की इस्तरी पुरुष्दे प्रेम लेई शंकर पार्बती दी अरोगता लेई अश्वनी कुमारांदी जित लेई इंदर दी अते तन लेई कुबेर दी पूजा करो इस तरह अनेक कावनावादा जिकर करके अंत विच नेरणे देंदे हन की सारियां कावनावादी पूर्ती अते मोक्षलेई एक मातर नारायान दी पूजा करो तुलसी मूल ही सींचिये फुलेई फलेई अधाय अर्थात जाडनू सींचन नार फुल फल अपे वद्देहन इसलेई श्रद्दा व्यापी प्रभूदा सिमरन करो जिस्ती प्राप्ती लेई सत्गुरुदी शरण निशकप्ट पावनावप्रशन पुछना अते सेवा ही एकको एक उपाए है आसुरी अति देवी संपतियां अंते करंदियां दो बिर्तियां हन जिना विच्चों देवी संपति परमदे परमात्मादा राह दस्ती है इसलिए देवी कहुंदी है पर एह भी तिन्ना गुणा दे तहत है गुण शान्त होन दे बाद एह भी शान्त हो जान्दी है तद उपरान उस आतम त्रिप्त योगी ले कोई भी कर्तव बाकी नहीं रह जान्दा होन वेखिये पहला तो ही शुरू होया प्रशन वर्ण वेवस्था वर्ण जनम परधान है जां कर्मा नाळ प्रापत होन बाली अंदरूनी योगिता दा नाम है इसनू वेखिये ब्राम्हनक्षत्रिय विशाम शुद्राणाम्च परंतप कर्मानि प्रविभक्तानि स्वभाव प्रभवेर गुणई है हे पर्मतप ब्राहमन खत्री व्यश अते शुद्र दे करम सवाब तों पैदा गुणा नाल वंडे गय हन जे सवाव विच सात्विक गुण होवेगा ता थोडे विच निर्मलता होवेगी त्यान समाधी दी समर्था होवेगी तामसी गुण होवेगा ता आलस नीन बेत्यानी रहेगी उसे पद्दर्दा करम भी थोडे को लोग होवेगा जो गुण थोड़े अंदर काम कार रहा है वो ही थोड़ा वरण है सवरूप है एह प्रशन योगेश्वर ने एथे चौथी बार दोहराया है अध्याए दो विच इना चार वरणा विचों एक खत्री दा नाम लिया कि खत्री लई युद्ध तों उत्तम कोई मारग नहीं उस दे सवाफ्तों पैदा होई योगेता दे अनुसार करम विच प्रविर्थ होना उस विच मर जाना वी परम कल्यान कारी है दूज्याँ दी नकल करना खतरनाक है अध्याए चार विच किहा कि चार वरणा दी श्रिष्टी मैं कीती ताकी मनुखानू चार जातियां विच वंडिया केंदे हन नहीं गुण करम विभाग सह गुणा दे अनुसार करम दियां चार श्रेणियां विच वंडिया इत्थे गुण एक पैमाना है जिस नाल माप के करम करन दी समर्थानू चार हिस्यां विच बंडिया श्री कृष्टी शवदां विच अव्यक्त पुरुष्टी प्राप्ती लेई करम ही एक मात्र क्रिया है इश्वर प्राप्ती लेई अराधना दा आचरण करना चाहिदा है जिस दी शुरुवात सिर्फ एक इस्ट विच श्रदा नाल हुंदी है चिंतन दी एक विशेश विधी है जो पिछे दस आयहान इस यग करम नू चार पागां विच वंडिया है हुण एह केमे समझिये कि केडा गुण साड़े अंदर कम कार रहा है अते केडी श्रेणी दा है इसते ओहु इत्थे केंदेहान शमो दमस्त पश्युचम क्षांतिरार्जव मेवच ज्ञानम विज्ञानम आस्तिक्यम ब्रह्म करम स्वभाव जमू मन दा शमन इंद्रियां दा दमन पूरी पवित्तरता मन वानी अते शरीर नू इस्त दे अनुसार्थ पवणा शमा पाव मन इंद्रियां अते शरीर दी बिलकुल सरलता आस्तिक बुद्धी अर्थात इक इस्त विच सची आस्था ज्यान अर्थात प्रमात्मा दी जानकारी दा संचार विज्यान अर्थात प्रमात्मा तों मिलन वाले आदेशां दी जागरती अते उस्ते अनुसार चलन दी समर्था एह सारे सवावतों पैदा हुए ब्राह्मन दे करम हन अर्थात जद सवाव विच एह योगितावा आजान करम तारा वाही रूप नार सवाव विच टल जावे ता उह ब्राह्मन श्रिणीदा करता है अते शौर्यम तेजो ध्रितिर्दाक्षम युद्धे चाप्यपलायनम दानमीश्वरभावश्च शौर्वीर्ता इश्वरी तेज तीरज चिंतन बिच निपुनता अर्थात करम सू कोशलम करम करंदी कुशलता प्रकरती दे संगर्ष्टों ना दोडंदा सवाव दान अर्थात सब कुछ समर्पन सारे कमा विच स्वामी पाओ अर्थात इश्वर पाओ एह सारे खत्री दे सवभाब जम सवाब तों पैदा होए करम्हान जदो सवाव विच एह योगितामा आजान ता ओह करता खत्री है हुन वैश अते शूद्र दा सवरू कृषिगवरक्षवानिज्यम् वैश कर्म स्वभावजम् परिचर्यात्मकं कर्म शूद्रस्यापि स्वभावजम् खेती गौव रख्या अते व्यवसाए वैश दे सवावतों पैदा होए करम्हान गौव पालन ही क्यों कि मज्जानू मार चडिये बक्रिया ना रखिये ऐसा कुझ नहीं है पुरातन वैदिक साहित विच गौव शब अन्ते करण अते इंद्रियां लेई परचलित सी गौव रक्षादा अर्थ है इंद्रियां दी रख्या विवेक, वेराग, शम, दम, आदी नाल इंद्रियां सुरख्यत हुन दियां हन काम, क्रोद, लोब, मोह नाल इंद्रियां वंडियां जान दियां हन खिंड के कमजोर हो जान दियां हन आत्मिक संपत्ती ही स्थिर संपत्ती है एहो आपना निजतान है जो एकवारी मिल जानते सदा नाल रेंदा है प्रकृतिदे दोंदा विच्चों उनादा सहजे सहजे संग्रे करना व्यवसाय है खेती की है श्रीर ही एक खेतर अर्थात खेत है इसते अंदर बिज्या होया बीज संसकार रूप विच पला बुरा पैदा हुंदा है अर्जुन इस निश्काम करम विच बीज अर्थात आरंभदा नाश नहीं हुंदा पर्मतत दे चिंतन दा जो बीज इस खेतर विच प्या है उसनू सुरख्यत रखदे होए अर्चना अते विकारानू मिटान दे होए वद दे जाना खेती है आपने तो उच्ची स्थिती वाडे प्राप्ति वाडे गुरू जना दी सेवा करना शुद्र दा सवापतों पैदा होया करम है शुद्र दा अर्थ नीच नहीं सगों काट जानकारी वाड़ा है नीवी श्रेणी दा सादक ही शुद्र है परवेशी का श्रेणी दा ओह सादक सेवा तों ही शुरू करे सहजे सहजे सेवा नाल उसते हिर्दे विच उना संस्कारां दा सिर्जन होएगा अते क्रम वार चल दे होए ओह व्याशे खत्री अते ब्रह्मन श्रेणी तक दी दुरी तै करके वरणानू पार करके ब्रह्म विच परवेश पा जाएगा सवाव परिवर्तन शील है सवाव दे परिवर्तन नाग वरण परिवर्तन हो जान्दा है असल वीच एहे वरण अती उत्तम, उत्तम, मद्यम, अते निमन चार अवस्थामा हन करम मारग उत्ते चलन वाले साधकानिया चार उचिया नीमिया पोडिया हन क्योंकि करम इक ही है नियत करम श्री कृष्ण केंदेहन की परम सिद्धी प्राप्ती दा एहो इक रस्ता है की सवाव विच जैसी योगिता है उसे अनुसार करम शुरू करो इसनू वेखिये स्वे स्वे करमन्य भिरताह संसिद्धिम् लभते नरह स्वकर्म निरतसिद्धिम् यथा विन्दति तच्छिनू आपने आपने सवाव विच मिलनवालियां योगितावा दे अनुसार करम विच लग्या होया मनुक संसिद्धिम् पगवत प्राप्ती रूपी परम सिद्धिनू प्रापत होंदा है उनाने पहलावी आख्या है हुण आपनी योगितादे अनुसार करम शुरू करणवाला मनुक परम सिद्धिनू किमे प्रापत होंदा है एहे विदी तू मेरे तो सून त्यान देना यत प्रवृत्तिर भूताना येन सर्वमिदं ततं स्वकर्मनातम अभ्यल्च सिद्धिम्बिन्दति मान वाहा जिस परमात्मा तो सारे पूत प्राणियां दी उत्पत्ती होई जिस नाल एह सारा जगत व्याप्या होया है उस परमेश्वर्दी स्वकर्मना आपने सवाप्तों पैदा होए कर्मनाल अराधना करदा होया सादक परमसिद्धिनू प्रापत होंदा है इसलिए परमातमादी पावना अते परमातमादा ही तन माननाल सिमरन कर दे होए अग्येवदना जुरूरी है जिमे कोई अपनी योगिता तो वद वाली वड़ी जमात विच पढ़न ले जा बैठे ता छोटी जमात वाली पढ़ाई भी नहीं कार सकेगा अते वड़ी पढ़ाईता मिलनी ही नहीं क्योंकि उस ती योगिता ही नहीं है उस पास इसलिए आपनी योगिता दे अनुसार कर्म शुरू करना ही ठीक है जिमे इस अध्यायदे छेवें श्लोक बिच दस्या है उस विदीना इसे गाल उत्ते फेर जोड देंदे होए केंदेहन की चाहे तुसी थोड़ा ही जान दे होगो उत्थों ही शुरू करो विदी एहो है की परमात्मानू आपना पूरा समर्पन करो श्रेयान स्वधर्मो विगुणह परधर्मात्स्वनुष्ठितात्स्वभावनियतं कर्म पुर्वन्ना अपनो ते किल विशम दूज्ये दी नकल चंगी तरा करन तो बहतर है की आपने थोड़े जेहे गुण नाळ ही कर्म शुरू करो ता एहे परम कल्यान कारी है सभाब नेतम, सभाब दे अनुसार नेत कर्म करदा होया मनुक पाप अर्थात आवा गमन नुप रापत नहीं होंदा अक्सर केई साथकांदा मन उचाठ हो जानदा है की असी सेवा ही कर दे रहांगे उच्चे सोच दे हन, ओहो सोच दे हन, महापुरिष्टा त्यानी हन, अच्छे गुणा दे करके उनादा मान सम्मान है एह सोच के ओहो फौरन नकल करन लग दे हन, शिरी कृष्ण केंदे हन की नकल जा इर्खा नाल कुझ नहीं मिलदा आपने सवाविक गुणदे अनुसार करम दी समर्था ही पर्म सिद्धी द्योंदी है, और किसे त्रीके नाल नहीं सहजम करम कौंतेय सदोशम पिनत्यजे सर्वारं भाहि दोशेण कौंते दोश पूरण काट जानन वाड़ा है, तां जाहिर है कि अजे उस विच दोश भी होणगे ऐसा दोश पूरण भी सहजम करम सवाप तो पैदा होए सहज करम नूँ भी नहीं त्यागना चाहिदा क्योंकि जिमें अग तुए नाल टकी होई है, उसे तरह सारे करम किसे ना किसे दोश नाल टके हुंदे हन चाहे ब्रामन श्रेणी होवे करमता करना ही पैरया है, जद तक स्थिती नहीं मिली तद तक दोश मौजूद है, प्रकृती दा पर दा प्या होया है तोशा दा अंत उत्थे होवेगा जित्थे ब्रामन श्रेणी दा करम वी ब्राम बिच परवेश्ते नाल लीन हो जाएगा उस प्राप्ती बालेदा की लक्षन है, जिस्ता करम नाल मतलब नहीं रह जान्दा असक्त बुद्धि सर्वत्र जितात्मा विगतस प्रिहह नैश कर्म्य सिध्धिं परमां सन्यासे नाधि गच्चती हर चीज लई आसकती रहित बुद्धिवाला, मोह तो पूरा रहित, जित्ते होय अन्ते करन वाला पुरुष् सन्यासे न सब कुछ त्यागन दी अवस्था विच परम निश्कर्मता दी सिधीनू प्रापत हुन्दा है एथे सन्यासी अते पर्मनिशकर्मता दी सिद्धी समान आर्थक हन एथे संखेय योगी अर्थात ज्यान मारगी उत्थे ही पहुंचता है जिठे निशकाम कर्म योगी एहे उपलब्दी दोम्या लेई एक समान है हुण पर्म निश कर्मता सिद्धी नू प्रापत होया पुरुष कि में ब्रह्म नू प्रापत होंदा है उस्दा संखेप नाल चित्रन कर देहान। सिद्धिं प्रापतोय था ब्रह्म तथा अपनोति निबोधमे समासे नैवकोंतेय कौंत्य जो ग्यानदी परा निस्था है परा कास्था है उस पर्मसिद्धिनू प्रापत होया पुरुष ब्रह्मनू जिस तरह प्रापत हुन्दा है ओह विदी तू मेरे तो संखेप विच जान अगले श्लोक विच ओही विदी दस्ते हन त्यान देना बुद्ध्या विशुद्धया युक्तो दृत्या अत्मानम्नियम्यच शब्दादीन विशयाम् स्त्यक्त्वा रागत्वेशव व्युदस्यच विविक्त सेवी लग्वाशी यतवाक्कायमान सहं ध्यान योग परो नित्यम् वैराग्यम् समुपाश्रिताः अर्जुन विशेश रूप नाल शुद्ध बुद्धी बाड़ा एकांत वास अते शुब स्थान विच रहन वाड़ा साधना विच जितना सहायक होवे उतना ही पोजन करन वाड़ा जित्ते होए मन वचन शरीर वाड़ा द्रेड वैराग नूँ पली पांत पहुंचया होया पुरुष निरंतर त्यान योग विच लग्या होया ऐसी तारना समेत अर्थात एह सारियां गल्ना तारन करके अते अन्ते करन नूँ वश विच करके शब्द आदी विश्या नू त्याक के राग द्वेश नू नस्ट करके अते अहंकारं बलं दर्पं कामं क्रोधं परिग्रहं विमुच्य निर्मम शान्तो ब्रह्म भूयाय कल्पते अहंकार, बल, कमंड, काम, क्रोध बाहरी चीजां अते पीतरी चिंत नू त्याक के ममता रहित, शान्त अन्ते करन वाला होके पुरुश पर ब्रह्म दे नाल एका पाब होन दे लेई योग हुंदा है अग्गे वेखिये ब्रह्म भूत प्रसन्नात्मा नशोचति नकांक्षति समसर्वेशु भूतेशु मद्भक्तिन लभते पराण ब्रह्म नाल एका कार अर्थात एका पाब होन दे योगिता वाला ओहो परसन्न चित पुरुश ना ता किसे चीज लेई शोग करदा है अते ना ही किसे चीज दी आस ही करदा है सार्या पूता प्राणिया लेई साम पाव रखन वाला ओहो मनुक पक्ति दी पराकास्ट आते है पक्ति आपना परिणाम देन दी उस स्थिती विच है जित्थे ब्रह्म विच परवेश मिलदा है हुन भक्त्या माम भिजानाति यावान्यस्चास्मि तत्वताह ततो माम तत्वतो ग्यात्वा विशते तदनंतरम उस परापक्ति द्वारा ओहो मैनू तत्थों पली परकार जानदा है ओहो तत्थ की है मैं जो हाँ अते जिस परवाब वाला हाँ अजर अमर शाश्वत अलोकिक गुणा वाला हाँ हुन उसनू जानदा है अते मैंनू तत्थों जानके तत्काल मेरे विच परवेश कार जानदा है प्राप्ति काल विचतां पगवान दिखाई पेंदेहन अते प्राप्ति दे ठीक बाद तत्थ पल ही सदक अपने ही आतम सबरूपनू उना इश्वरी गुणा नाग ओत्प्रोत वेखदा है की आतमा ही अजर अमर्शाश्वत अव्यक अते सनातन है अंकार बल दम कामक्रोध मद मोह आदी प्रकृती विच सुटन वाले विकार जोदो पूरे शान्थ हो जानदेहन अते विवेक वेराग सम दम एकांत वास त्यान आदी ब्रह्म विच परवेश दियोणवालियां योगतावा जद पूरियां परिपक हो जानदियां हन उस समें ओह ब्रह्म नू जानन योग हुन्दा है उस योगतादा नाम ही परापत्ती है इसे योगता नाल ओह तत नू जानदा है तत है कि मैं तत हाँ मैनु जानदा है पघवान जो है जेडियें पगूतिया नार है उसनु जानदा है अते मैनु जान के तत काल मेरे विच्छी एस्थित हो जानदा है अरफात, ब्रम, तत, ईश्र, परमात्म अते आत्मा एक दुजे दे समानार्थक हन इक दी जानकारी होन दे नार ही इना सारें दी जानकारी हो जान दी है एहो परमसिद्धी, परमगती, परमात्मा वी है इसलिए गीता दा द्रिड निश्चे है कि सन्यास अते निश्काम कर्म योग दोविया राही परम निश्कर्मता दी सिद्धी पौंड लेई नियत करम अर्थात चिंतन जरूरी है हुन तक ता सन्यास दे लेई उनाने पजन चिंतन उते ही जोर पाया अते हुन समर्पन कहके चर्चानू कर्म योगी दे लेई वी कह रहे है हन। शाश्वतं पदम व्ययं विशेश रूप नाल मेरा आस्रा लेणवाला पुरुष्ट सारे कर्मा नू करदा होया लेश मात्रवीत रुटी ना रखदा होया मेरी किर्पादे परशाद नाल शाश्वत अविनाशी परमपाद नू प्रापत हुनदा है कर्म ओही है नियत कर्म यग दी प्रक्रिया पूर्ण योगेश्वर सत्गुरुदे आस्रे होया सादक उनादी किर्पापरसाद नाल शेती ही प्रापती करलेंदा है इसलेई प्रापती वास्ते समर्पन चाहिदा है चेत सासर्व कर्मानि मै सन्यस्यमत्पराह बुद्धियोगम पाश्रित्य मच्चित्त सततंभव इसलेई अर्जुन सारय कर्मानु अर्थात जो कुछ भी तेरे तो हो सकता है मन नाल मैनु अर्पित करके आपने प्रोसे नहीं बलकि मैनु समर्पित करके मेरा शर्दालू होके बुद्धी योग अर्थात योग दी बुद्धी दा सहारा लेके निरंतर मेरे विच चित लगा योग इक को है जो दुखांदा पूरा अंत करणवाडा अते पर्म तत पर्मात्मा विच पर्वेश दियोणवाडा है उस दी क्रिया भी इक को है यग दी परक्रिया जो मन अते इंद्रियां दे सयम स्वास पर स्वास अते त्यान आदी उत्ते निर्भर है जिस्ता परिणाम भी इक को है यान्ति ब्रह्म सनात्नम इसे बारे अग्ये केंदेहन मच्चित्त सर्वदुर्गाणि मत्प्रसादात्रिश्यसि अथचेत्वमहंकाराण इस तरह निरंतर मेरे विच चित्नु लगाउन वाला बनके तु मेरी किरपा नाल मन अते इंद्रियां दे सारे किले सहजे ही जित लेंगा इंद्रियेह द्वारज रोखा नाना तह तह सुर बैठे करिथाना आवत देख ही विशे बेयारी तेहे हट देही कपाट उगारी एह दुरजे के लेहन जिनानु जितना बड़ा कठिन है मेरी किरपा नाल तू इना अर्चनानु पार कार जाएंगा पर जे अहंकार दे कारण मेरे वचनानु नहीं सुण सकेगा ता नस्ठ हो जाएंगा पर मार्थ तो दूर हो जाएंगा फिर इसे उत्ते जोर देंदे हनकी जे तु अहंकार्दे आसरे रेंदा हुया एह मंदा हैं कि युद्ध नहीं करांगा ता तेरा एह निश्चे मिथ्य है क्योंकि तेरा सवाव जवर्दस्ति तैनू युद्ध विच लगा देवेगा स्वभाव जेन कौन तेय निवध्ध स्वेन कर्मना कर तुम नेच्छस यन्मुहात कौन्ते मोहबश तुम जिस कर्मनू नहीं करना चौन्दा उसनू भी तुम अपने सवावतों पैदा होए कर्म नाल बन्या होया पर वस होके करेंगा प्रकृति दे संगर्ष्तों ना दोडन दा तेरा खत्री श्रेणी दा सवाव तैनू बदो बदी करम वीच लगाएगा प्रश्न पूरा होया हून ओहो इश्वर रेंदा कित्थे है योगे इश्वर केंदे हन इश्वरस्सर्वभूताना रिद्देशेर्जुनतिष्ठति अर्जुन ओहो इश्वर सारे पूत प्राणिया दे हिर्दे देश विच निवास करदा है इतना कोल है ता लोकी जान दे क्यों नहीं माया रूपी यंत्र विच सवार होए सब लोकी परमदे बास होके चक्कर लगाउंदे ही रेंदे हन इसलिए नहीं जान दे एहे यंत्र बड़ा बादख है जो बार बार नश्वर कलेवरां अर्थात शरीरां विच कमांदा रेंदा है ता किस्ती शरण जाईए तमेव शरणम गच्छ सर्व भावेन भारत तत प्रसादात पराम शान्तिम् स्थानम प्राप्ष्य सिशाश्वतम् इसलिए हे पारत पूरी पावना नार उस इश्वर्दी अर्थात जो हिर्दे देश विच स्थित है अनन्य शरण विच जाईए उस्दे किर्पा परशाद नार तू परम शान्ति शाश्वत परमात्मानू प्रापत हो मेंगा इसलिए त्यान करना है ता हिर्दे देश विच करो पर इश्वर्दा निवास थान हिर्दे है पागवत दी चतुर श्लोकी गीता दावी इहो सारांश है कि वैसे ता मैं सब थाई हाँ पर जे प्रापत होंदा हाँ ता हिर्दे देश विच त्यान करन नार ही इतिते ज्ञानमाख्यातम गुईहात गुईहतरम्मया विम्रुष्यै तदशेशेण यथे अच्छ सित था कुरू इस तरह एहे रहस्य मैं तो भी अती रहस्य मैं ग्यान मैं तेरे लिए किहा है इस विदी नार पूरा विचार कर फिर जैसा तु चौंदा है वैसा कर सच एहो है खोज करन दा स्थान एहो है प्राप्ति दा स्थान वी एहो है पर फिर दे विच वसया इश्वर दिखाई नहीं देन्दा उस्ता उपाय दस्तेहन सर्वगुयतमं भूयाह श्रिणुमे परमं वचाह इश्टो सिमे द्रिढमिती अर्जुन सारे रहस्यां तो भी अती रहस्या मैं मेरे बचना नू तू फेर तो सुन कह चुक्के हां फेर वी सुन सादिक लई इस्ट सदा तत पर खड़े हन क्योंकि तू मेरा अती प्यारा है इसलिए एह परम हितकारी वचन मैं तेरे लई फेर वी कहांगा की है उह गल मन्मना भवमद्भक्तो मध्याजी माम नमस्कुरू मामे वैश्यसि सत्यन्ते प्रति जाने प्रियोसी में अर्जुन तू मेरे विच्छी अनन्य पाबनाद मन लगान वाला हो मेरा अनन्य पगत हो मेरे प्रती श्रदा नाळ पार के समर्पन करदे होए तेरे अथ्रू बह लगण इस तरह मेननों ही नमन कर ऐसा करण नाळ तू मेननों ही प्रापत होएंगा इह मैं तेरे लिए सची पर्तिग्या करके केंदा हाँ क्योंकि तु मेरा अतियंत प्यारा है पहला उनने किहा कि इश्वर हेर्दे देश विच है उस दी शरण जा एथे केंदेहन मेरी शरण आ अती रहस्य में वचन सुन कि मेरी शरण आ ता असल विच योगेश्वर केना की चौंदेहन एहो कि सादक लेई साथ गुरुदी शरण वड़ी जरूरी है श्री क्रिशन एक पूर्ण योगेश्वर सन हून ओहो समर्पन दी विदी दस्तेहान सर्वधर्मान परित्यज मामेकं शरणम ब्रज अहम्त्वा सर्वपापे भ्योग मोक्ष इश्यामिमा शुचाहँ सारे तर्मानुत्याके अर्थात मैं ब्रामन श्रेणीदा करता हां जा शुद्र श्रेणीदा खत्री हां जा वैश एह सब छड़के सिर्फ इकको इक मेरी ही शरण विच आजा मैं तरनू सारयां पापां तो मुक्त कार देवांगा तू सोग ना कर इना सारे ब्रामन खत्रियादी वरणा दा विचार ना करके कि इस करम मारग विच मैं केड़े पद्दर दाहां जो अनन्य पावना इस्त दी शरण हो जान्दा है इस्त तों सिवाए होर किसे नू नहीं वेकदा उस्ते सहजे सहजे वरण परिवर्तन उत्थान अते पापां तो पूरी निर्वर्ती अर्थात मोक्षती जिम्मेवारी ओह इस्त सत्गरू आप अपने हत ले लेंदे हन हर महा पुरिशने एहो किहा शास्तर जो दों लिखित रूप विच सामने अंदा है अर्थात लिख्या होया मिलदा है तां लगदा है कि शास्तर सारें लेई है पर असल विच ओ सिर्फ श्रदावान लेई ही है अर्जुन अधिकारी शिष्य सी इसलेई उसनु बल पर दान करदे हुए किहा हूण योगेश्वर खुद ही निर्णे देंदे हन कि इसते अधिकारी कौण हन इदम्ते नातपस्काय नाभक्तायकदाचन नचाशुष्रूषवेवाच्चं नचमाम्योभ्यसूयति अर्जुन इस तरह तेरे लाबलेई कहे गए इस गीतादे उपदेशनु किसे वी समय विच पुल के भी नाता तप रहित मनुखनु कहना चाहिदा है अते नाही सुनन दी इच्छा ना रखन वालेनु कहना चाहिदा है अते जो मेरी निंद्या करदा है कि एह दोश है ओह दोश है इस तरह दी चुठी आलोचना करदा है उसनु भी नहीं कहना चाहिदा श्री कृष्ण महापुर्शीता सन जिना दी उस्तत करणवालयां दे नाल नाल कुछ निंदक भी रहे होनगे ऐसे निंदकानु नहीं कहना चाहिदा ता फेर प्रशन सवाविक है कि किसनु किहा जावे उस्ते ओह कहन दे हन यइमं परमं गुय्यं मद्भक्तेश्व भिधास्यति भक्तिम्मै पराम कृत्वा मामे वैश्यत्यसंशया जो मनुख मेरे विच प्रेम रखे इस परम रहसे मैं गीता दे उपदेश्णू मेरे पक्ता लई कहेगा ओहो निसन देह मैंनू ही प्रापत होएगा अर्थात ओहो जो सुन लेगा ओहो पगत मैंनू ही प्रापत होएगा क्योंकि उपदेश्णू सुन के ओहो पली पांत अपने हिर्दे विच उतार लेगा ता उसते चलेगा अते पार पार लेगा हुणू उपदेश्ण देन वाले अनले केंते हनू नचतस्मान मनुष्येशु कश्चिन्मे प्रियकृत्तमह भवितान चमे तस्मान अन्या प्रियतरो भुवि ना ता उस्तो वद मेरा प्यारा कम करनवाड़ा मनुखा विच कोई होर है अते ना उस्तो वद मेरा अती प्यारा प्रिथ्मी उते दुज्जा कोई होएगा किस्तो बद प्यारा जो मेरे पक्ता विच मेरा उपदेश करेगा उना नू उस मारग उते चलाएगा क्योंकि कल्यान दा एहो एक कुपाई है राज मारग है हुन बेखिये अध्यायन अध्ये शते चय इमम धर्म्यम् संवाद मावयोह ज्यान यग्येन ते नाहम इश्टस्यामिती में मति ही जो पुरुष इस तरम्यी साटे दोना दे समवादा अध्येश्ते पली परकार मनन करेगा ओहो ग्यान यग नाल मेरी पूजा करणवाडा होएगा अर्थात ऐसा यग जिस्दा परिणाम ग्यान है जिस्दा सबरूप पिछे दस्या गया है जिस्दा अर्थ है साख्यात कारदे नाल मिलनवाडी जानकारी एह मेरी पक्की सला है श्रद्धा वानन सुयस्च श्रिनुयाद पियो नराह सोपि मुक्त शुभां लोकां प्रापनुयाद पुन्य कर्मणां जो मनुक श्रद्धा नाल पारके अते इर्खा रहित होके सिर्फ सुन भी लवेगा उह भी पापां तो मुक्त होके उत्तम करम करन वाड़यादे स्रेस्ट लोकनु प्रापत होएगा अर्थात जे थ्वड़े कुलों हो नहीं सकता ता सिर्फ सुन के भी थ्वाननु उत्तम लोकती प्रापती हो सकती है क्योंकि सुनन वाड़ा वीता आपने चित विच ओह गलना ग्रेन करदा ही है एथे स्तार्टों 71 तक पांज शलोकां विच पगवान श्री कृष्ण ने एह दस्या की गीता दा उकदेश सिर्फ अधिकारी मनुखानू जो श्रदा वान हन उनानू करना चाहिदा है जिना नू श्रदा नहीं ओ अधिकारी नहीं जो पगत सुनेगा ओह मैंनू प्रापत होएगा क्योंकि अती रहस्य में छुपी होई सच्चाई नू सुनके मनुख उस उते चलन लगदा है जो इसनू पगता लेई कहेगा उस तो वद प्यारा मैनू होर कोई नहीं है जो अध्याइन करेगा अर्थात पड़ेगा सुनेगा ओह मेरी ग्यान यागराही पूजा करनदा फल पाएगा यागदा परिणाम ही ग्यान है गीता दे अनुसार जो करम करन विच असमर्थ है पर श्रद्दा नाल सिर्फ सुनदा ही है ता ओह भी पुन्वेई लोकानू प्रापत होएगा इस तरह पगवान श्री क्रिशन ने इस उपदेश दे कहन सुनन अते अध्याइन दा फल दस्या प्रश्न पूरा होया हुण अन्त विच ओहो अर्जुन तो पुछदे हन कि कुछ समझ विच आया कच्चि दे तच्छुतम पार्थ त्वये का ग्रेण चेत साँ कच्चि दज्ञान सम्मोह प्रनश्टस्ते धनन जय हे पार्थ की मेरा एह वचन तु एकागर्चित होके सुनिया की तेरा अग्यान तों पैदा होया मोह नस्ट हो गया इसते अर्जुन बोलिया अर्जुन उबाच त्वत्प्रसादान्मया चुत स्थितो स्मिगत संदेह करिश्य वचनम्तव हे अच्यूत आप दी किर्पानाज मेरा मोह नस्ट हो गया है मैंनू सिम्रती प्रापत होई है हुन मैं शंका रहित हो गया हां अते आप दी आज्यादा पालन करांगा अर्जुन दा समाधान हो गया नाले योगेशुर श्री क्रिशन दे शिरी मुक्तों निकड़ी वानी दा उपसंहार हो गया इसते संजे बोलिया ग्यार में अध्याय विच विराट रूपदा दर्शन करा लेन दे बाद योगेशुर श्री क्रिशन के हासी की अर्जुन अनन्य पक्ति नाल मैं इस तरहां वेखन लेई जिवे तू वेख्या है तात्य तो जानन लेई अते परवेश करण लेई सुलब हाँ इस तरहां दर्शन करणवाले साख्यात मेरे सबरूपनों प्रापत हो जान्दे हन अते एथे फेर अर्जुन नू पुछते हन की तेरा मोह खत्म होया अर्जुन ने किहा की मेरा मोह खत्म हो गया मैं अपनी समृती अर्थात चेतना नू प्रापत हो गया हां आप जो कैन्दे हो ओही करांगा दर्शन्दे नालता अर्जुन्नू मुक्त हो जाना चाहिदा सी दरसल अर्जुन्नू ता जो होना सी हो गया पर शास्तर पवेक विच आउन वाड़ी पीड़ी लेई हुन्दा है उस दालाब तुसा सार्यां लेई है संजे उबाच इत्यहं वासुदेवस्य पार्थस्य चमहात्मनह सववादमिममश्रवशं अध्भुतं रोमहर्षणं इस तरह मैं वासुदेव अते महात्मा अर्जुन्नू अर्थात अर्जुन एक महात्मा है योगी है, सादक है ना की कोई तनुर्तारी जो मारंदे लेई खड़ा है इसलेई महात्मा अर्जुन दे इस विलखन अते रुमांचकारी समवाद नू सुनया संजे विच सुनन दी समर्था किने आई ता उसने अग्गे किहा व्यासप्प्रसादाच्षितवान एतत्गुयमहंपरं योगं योगेश्वरात्कृष्णात साक्षात कथयत स्वयम शिरी व्यास जी दी किर्पा नाल उना दी दित्ती हुई द्रिस्टी नाल मैं इस अती गुज्जे हुए रहसे वाले योगनू साख्यात कैंदे हुए खुद योगेश्वर शिरी कृष्ण तो सुनया संजे श्री कृष्ण नू योगेश्वर मन्दा है जो आप योगी होवे अते दुज्यानू वी योग देन दी समर्था रखदा है ओहो योगेश्वर है राजन संस्मृत्य संस्मृत्य सौवाद मिमम अध्भुतं केशव अर्जुन योग पुन्यम धिश्यामिच मुहुर्मुहु हे राजन त्रेत्रास्ट केशव अते अर्जुन दे इस परम कल्यान कारी अते अध्पुद संवाद नू याद कर करके मैं बारं बार परसन हो रहा है इसलिए इस संवाद नू हमेशा याद कर दे रहना चाहिदा है अते इस तो हमेशा परसनता प्रापत करदे रेना चाहिदा है हुन उना दा सवरूप याद करदे होए संजे कहनदा है हे राजन हरीदे अर्थात जो शुव अशुव सब्दा हर्ण करके आप वाकी रेन्दा है उस हरीदे अती अचरज कारी रूप नू बार बार याद करके मेरे चित विच बड़ा ही अचरज पैदा हुन्दा है अते मैं बार बार परसन हुन्दा हाँ इस्ट दा सबरूप बार बार याद करंदी चीज है अंत विच संजे निर्णे देंदा है यत्रयोगेश्वरह क्रिष्णो यत्रपार्थोधनुर्धरह तत्रश्रीर्विजयोभूतिहि ध्रुवानी तेर्मतेर्ममा तत्रश्रीर्विजयोभूतिहि ध्रुवानी तेर्मतेर्ममा राजन जित्ते योगेश्वर श्रीक्रिष्ण अते तनूरतारी अर्जुन अर्थात त्यान ही तनूर है इंद्रियां दी द्रेटा ही गांडिव अर्थात गदा है अर्थात स्थिर्ता देनाल त्यान तरनवाडा महात्मा अर्जुन है उत्ते ही श्रीह एशुरे अर्थात ईशु़ता जित्त है जिस्दे पिछे हार नहीं है ईशुरी श्रेश्टता अतेचल संसार विच अचल रहन वाली नीती है ऐसा मेरा मत है आज तान तनुरतारी अरजुन है नहीं की एह निती, जित, स्रेश्टता, अरजुन तक ही सिमत रह गई ततकाली सी एहे की एहे द्वापर विच ही खत्म हो गई नहीं, ऐसी गल नहीं है योगेशुर श्री कृष्ण ने दस्या है की मैं सब्दे हिर्दे देश विच निवास करदा है त्वाडे हिर्दे विच भी हन ओह अनुराग ही अरजुन है अनुराग त्वाडे अन्ते करंदी इस्ट मुखी लगंदा नाम है अते अनुराग त्वाडे अंदर हैता त्वाडी सदा ही असली जित है अते अचल स्थिती द्याण बाली नीती भी मौजूद रहेगी एह नहीं कि ओह किसे बीते समेविच सी जद तक प्राणी रहनगे परमात्मा दा निवास उना दे हिर्दे देश विच रहेगा व्याकुल आत्मा उसनु पाउंड दा इच्छुक रहेगा अते उना विच्चों जिस्ते वी हिर्दे विच अनुराग उमडेगा ओहो अरजुन दी श्रेनी वाडा होएगा क्योंकि अनुराग ही अरजुन है इसलिए हर मनुख इस्ते योग हो सकदा है सार एह गीता दा अन्तिम अध्याए है शुरू विच ही अरजुन्दा प्रशन सी कि प्रभू मैं त्याक ते सन्यास दे पेद अते सवरूप नू जानना चाउंदा है योगेश्वर श्री क्रिशन ने इस्ते परचलित चार मतां दी चर्चा कीती इना विचों एक सहीवी सी इस नार मिलदा जुरदा ही निर्णे योगेश्वर श्री क्रिशन देता की यग दान ते तप किसे वी समय विच नहीं छड़ने चाहीदे एह मनीशियानू वी पवित्तर करनवाले हन इना तिन्नानू करदे होए इना दे विरोधी विकारानू त्यागना ही असली त्याग है एह सात्विक त्याग है फाल दी इच्छा दे नाल त्याग राजसी है अते मोहोवश नियत करम दा ही त्याग तामसी है सन्यास्त्याग दी ही सब तो उची अवस्था है नियत करम अते त्यान्तों प्रापत सुख साथ्विक है इंदियां ते विश्यादा पोग राजसी है अते त्रिप्ती देनवाले अनुनू ना पैदा करणवाला दुख में ही सुख तामसी है हर मनुख राही शास्त दे अनुसार जा उल्ट कम करन दे पंज कारण हन करता अर्थात मन वक वक करन अर्थात जिना राही कीता जान्दा है विवेक वेराग समदम शुबनु पारलगाउन वाले हन अते काम, क्रोध, राग, द्वेश, आदी, करन अशुबनु पारलगाउन वाले हन अनेक तरादिया इच्छामा, इच्छामा अनन्थ हन सारिया पूरिया नहीं हो सक्दिया सिर्फ ओह इच्छा पूरी हुंदी है जिस दे नाल अधार मिल जान्दा है चौथा कारण है अधार, अर्थात सादन, पंजमा कारण है देव, अर्थात प्रान बद, जान संसकार हर काम दे होन विच एहो पांज कारण होंते हन फेर भी जो केवलता सबरूप, अर्थात जो करन कराउन तो परे है पर मात्मा नू करता मन्दा है, ओहो मूड बुद्धी यथार्थ नू नहीं जान्दा अर्थात पगवान नहीं करदा, जदकी पिछे कह चुके हन की अर्जुन, तू बस सिर्फ नमित बणके खड़ा हो जा करता तर्थाता मैं हाँ आखर ओ माहा पुर्ष की कहना चौन दे हन, असल विच प्रकृती अते पुर्ष दे दर्मियान एक आकर्षन सीमा रेखा है जद तक मनुख प्रकृती विच वर्तदा है, ता तक माया प्रिर्णा देंदी है अते जद ओहो इस्तों उपर उठदा है, अते इस्ट लिच सम्मर्पित हुन्दा है, ते ओहो इस्ट जदों हिर्दे तो रथी हो जान्दे हन ता फेर पगवान आप करदे हन, ऐसे पद्दर उते अर्जुन सी, संजेवी सी, अते सार्यां दे लिए इस पद्दर उते पहुंचन दा हक है इसलिए एथे प्रेरणा पगवान करदे हन, पूरण ग्याता महापुरश, जान्न दी विदी अते जान्न योग परमात्मा इना तिन्ना दे संजोग नाड करम दी प्रेरणा मिल दी है इसलिए किसे महापुर्श अर्थात सत गुरू दे कोल जाके समझन दी कोशिश करनी चाहिदी है वरण व्यवस्था दे प्रशन नू चोथी वार लेंदे होए योगेशुर श्री क्रिशन दस्या की इंद्रियां दा दमन, मन दा शमन, एकागर्ता, शरीर वानी मन नू इस्ट लेइत पाउना, इशुरी जानकारी दा संचार, इशुरी आदेशां उत्ते चलन दी समर्था आदी ब्रह्म विच परवेश द्याण वालियां योगेतावा ब्रह्मन श्रेणी दे करम हन, शुर्वीर्ता पिछे ना हटन दा सवाओ, हर काम विच स्वामी पाव, करम करंदी कुशल्ता आदी, छत्री शेनी दे करम हन, इंद्रिया नू बचाउना, आत्मिक संपत्ति विच श्रेणी दे करम हन, अते सेवा आदी शुद्र श्रेणी दा करम है, शुद्र दा अर्थ है काट जाननवाडा, काट जाननवाडा ऐसा मनुख जो नियत करम, चिंतन विच दो कंटे बैठके, दास मिंट भी अपने इस्ट वाल नहीं लगा सकता, शरीर ताँ जुरूर बैठेया है, पर जिस मनुटि कौना है, ओहो ता उड़दा फिर रेहा है, ऐसे सादक दा कल्यान किवे होवे, ता उसनु आपने तो उच्ची प्राप्ति वाले सादक, जा सत्गुरु दी सेवा चाहिदी है, सहजे सहजे उस विच भी संसकार पैंदे जानगे, वद्दे ज इस तरह ऐसे काट जाननवाले दा करम सेवा तो शुरू होंदा है, करम इकको है, नियत करम, चिंतन, उस दे करता दिया श्रेणिया चार हन, अति उत्तम, उत्तम, मदम, अते निमन, एहो ब्रामन, खत्री, वैश, शुद्र हन, एह वंड मनुखादी नहीं, सगों गुणादे अनुसार करमा दी चार हिस्यां विच वंड है, गीता वाला बर्ण एहो है, तातनू स्पस्ट करदे होए, उन्हाने किहा, अर्जुन, उस पर्म सिद्धी दी विदी, समझावांगा जो ग्यान दी पराकास्टा है, विवेक, वेराग, शम दम, तारावाही चिंतन अते त्यान विच मन लगाउना आदी, ब्रम विच परवेश देऊन वालियां, सारियां योगेतामा जोदों परिपक हो जान्दियां हन, काम, क्रोध, मोह, राग, द्वेश, आदी, प्रकृती, वल, सुट्टन वालियां, ब्रितियां, जदो पूरियां मिट जान्दियां हन, उस अवस्था विच, ओह मनुक, ब्रम नु जानन योग हुन्दा है, उसे योगिता दा नाम है परापक्ति, परापक्ति द्वारा ही उह ततनु जान्दा है, तत है कि तदस्या मैं जो हाँ, जेडियां, भिवूतियां वाला हाँ, उसनु जानना ही ततनु जानना है, अर्थात परमात्मा जो है, अव्यक, शाश्वत, अपरिवर्तन शील, आदी, जेडे अलोकिक गुणा वाला है, उसनु जानना ही ततनु ज जानना है अते जानन दे बाद ओह ततकाल मेरे विच स्थित हो जानदा है इसलिए तत है पर्म तत ना की पंज जा पंजी तत प्राप्ती दे नाल आत्मा उसे सवरूप विच स्थित हो जानदा है उना ही गुणावाला हो जानदा है इश्वरदार निवास दस्ते होई योगेश्वर श्री कृष्णे कहा अर्जुन ओहो इश्वर सारे प्राणियां दे हिर्दे देश विच वस्ता है पर माया रूपी यंत्र विच सवार होई लोकी पठक दे रहन दे हन इसलिए ओहो सच्चाई नहीं जान दे इसलिए अर्जुन तू हिर्दे देश विच वसे होई उस इश्वरदी शरण जा इस तो भी गुज्जा होया एक रहस होर है कि सारे एक तर्मादी चिंता चाड़के तू मेरी शरण आ तू मैंनू प्रापत होएंगा इह रहस गैर अधिकारी नू नहीं कहना चाहिदा जो पगत नहीं है उसनू नहीं कहना चाहिदा पर जो पगत है उसनू जरूर कहना चाहिदा है जो उस तो छुपामांगे ता उस दा कल्यान किवे होवेगा अंत विच योगेश्वर शरी कृष्ण पुछया अरजुन मैं जो कुछ आख्या है ओह तु चंगी तरह सुनया समझेया है तेरा मोह मिटया है के नहीं अरजुन ने किहा पगवन मेरा मोह मिट चुका है मैं आपनी चेतना नू प्रापत हो गया हाँ आप जो कुछ केंदे हो ओही सत्य है मैं हुन ओही करांगा संजे ने इना दोना दे समवाद नू चंगी तरह सुनेया है ओहो हुन निरने दिन्दा है की शिरी कृष्ण महायोगेश्वर अते अर्जुन इक महात्मा हन उना दा समवाद उना दियां गल्ला मुड मुड याद करनार ओहो बड़ा परसन हो रहा है इसलिए इना नू याद कर दे रहना चाहिदा है उस हरीदे सबरूप नू याद करके संजे बार बार परसन हो रहा है इसलिए बारं बार सबरूप दाबी त्यान तरदे रहना चाहिदा है जित्थे योगेश्वर श्री कृष्ण हन अते जित्थे महात्मा अर्जुन है उत्थे ही श्री अर्थात ईश्वर है जित श्रेश्टता अते त्रुब जा अचल नीती भी उत्थे ही है श्रीष्टिदिया नीतिया अज हन तक कल बदलंगिया पर त्रुब अर्थात अचलता एक परमात्मा ही है उस विच परवेश द्याणवारी नीती त्रुब नीती भी उत्थे ही है जे श्रीकृष्ण अते अर्जुननू द्वापर यूगदे खास व्यक्ति मन लेए तांते अज ना अर्जुन है ते ना श्रीकृष्ण तुहनू ना जित मिलेगी ना स्रेश्टता तांते गीता थड़े किसे कम दी नहीं लेकिन नहीं श्रीकृष्ण एक योगी सन अर्जुन अनुराग मेई हिर्दे वाड़ा एक महात्मा सी एह सदा रेंदे हन अते रहनगे श्रीकृष्ण ने आप अपने बारे विच दस्या कि मैता अव्यक्त ही हाँ पर जिस पावनू मैं प्रापत हाँ पाव अर्थात ईश्वर सार्यां दे हिर्दे देश विच निवास करदा है ओ सदा है सदा रहेगा सार्या नू उस दी शरन जाना है शरन जानवाडा ही महात्मा है अनुरागी है अते अनुराग ही अर्जुन है इस दे लई किसे स्थित प्रग्य महापुरिष्टी शरन जाना बड़ा जरूरी है क्योंकि ओ ही इसते प्रेरखान इस अध्याए विच सन्यास दा सवरूप स्पस्ट किता गया कि सब कुछ समर्पन करन दा नाम ही सन्यास है सिर्फ बानाता अरन करन नार सन्यास नहीं हुन्दा बलकि इस दे नार एकांत वास करदे हुए नियत करम बिच आपनी समर्था दे अनुसार जा समर्पन दे नार निरंतर सादना जरूरी है प्राप्ती दे नार सारें करमादा त्याग ही सन्यास है जो मोक्षदा दूजा नाम है एहो सन्यास्ती पराकास्था है इसलिए ओम तत्सिदिती शिरीमद भगबद गीता सूप निशत्सू ब्रह्म विद्यायाम योग शास्त्रे शिरी कृष्ण अर्जुन सम्वादे सन्यास योगो नाम अस्टा दशो ध्यायः इस तरह शिरीमद भगबद गीता रूपी उपनिशत अते ब्रह्म विद्याते योग शास्त्र विश्यक शिरी कृष्ण अर्जुन सम्वाद विच सन्यास योग नामक अठार्वा अध्याय पूरा हुन्दा है इती शिरीमद पर्महंस पर्माननदस्य शिष्य स्वामी अडगडा नंद कृते शिरीमद भगबद गीताय यत्थार्थ गीता भाष्य सन्यास योगो नाम अस्टा दशो ध्यायः इस तरह शिरीमद पर्महंस पर्माननद जीदे शिष्य स्वामी शिरी अडगडा नंद कृत शिरीमद भगबद गीता भाष्य यत्थार्थ गीता विच सन्यास योग नामक अठार्मा अध्याय पूरा हुन्दा है हर्योम तत्सत हर्योम तत्सत कर दो